Bareilly के पिचहत्तर गांव को बने मॉडल। खेती किसानी के प्रति लोगों की रुचि पैदा करने व किसानों की आय बढ़ाने के लिए कृषि विभाग सभी ब्लॉकों के पाँच पाँच गांव को मॉडल के रूप में विकसित करेगा। शासन का निर्देश मिलने के बाद कृषि विभाग गांव का चयन करने में जुटा है। चयनित गांव में क्लस्टर प्रदर्शन के माध्यम से किसानों को उन्नत खेती किसानी की जानकारी दी जाएगी। फसल उत्पादन में किसानों की लागत कम कर अनावश्यक उर्वरक प्रयोग से होने वाली हानि, मृदा तत्वों की हानि को रोकने तथा किसानों को जागरूक करने के लिए कृषि विभाग ने नई योजनाओं पर काम शुरू किया है। कवायद सफल हो सके इसके लिए प्रदेश सरकार के निर्देश पर कृषि विभाग गांव का चयन कर क्लस्टर प्रदर्शन के माध्यम से रबी, जायद व खरीफ सीजन में खेती को प्रोत्साहित करेगा। संयुक्त निदेशक ने उप निदेशक कृषि को इस आशय का पत्र है। कोरोना के खिलाफ चल रही जंग में सोमवार को पाँच दिन बाद जिले की सभी सीएचसी, पीएचसी और सरकारी अस्पतालों में पूर्व की तरह टीकाकरण हुआ। स्वास्थ्य विभाग से प्राप्त रिपोर्ट के अनुसार लक्ष्य के सापेक्ष छियानवे दशमलव दो फीसदी लोगों को वैक्सीन लगाई गई। छह ब्लॉकों के क्लस्टर में ग्यारह हजार सात सौ चौरानवे ग्रामीणों ने वैक्सीन लगवाई। निगरानी रिपोर्ट के अनुसार क्लस्टर वैक्सीनेशन में 18 से 44 वर्ष आयु वर्ग के 11,000 लोगों को प्रतिरक्षित किया जाना था। इसके सापेक्ष 10,720 लोगों को वैक्सीन लगी। 45 के पार 7,500 लोगों को वैक्सीन लगानी थी। इसके सापेक्ष 7,181 लोग प्रतिरक्षित हुए। जिला प्रतिरक्षण अधिकारी डॉक्टर आर एन सिंह ने बताया कि सोमवार को क्लस्टर समेत कुल 124 सत्र में टीकाकरण किया गया। सामान्य टीकाकरण में 19,000 लोगों को टीका लगाने का लक्ष्य था। इसमें 18,278 लोगों को वैक्सीन लगाई गई, जो लक्ष्य का छियानवे दशमलव दो फीसदी है। इसमें क्लस्टर अप्रोच के तहत शेरगढ़ में दो हज़ार सात सौ पिचासी, फतेहगंज पश्चिमी में दो हज़ार सात सौ बयासी, बहेड़ी में एक हज़ार नौ सौ छः, मुड़िया नबीबख्श में एक हज़ार आठ सौ बावन, भोजीपुरा में एक हज़ार दो सौ बानवे, मीरगंज में एक हज़ार एक सौ सतहत्तर लोगों को प्रतिरक्षित किया गया। डॉक्टर सिंह ने मंगलवार शाम तक शासन से वैक्सीन की और डोज मिलने की उम्मीद जताई है।